Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. चलिए समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है प्रकाश का प्रकीर्णन यानी कि Scattering of light. बहुत ही सिंपल और यूनिक टॉपिक है और इस वीडियो में मैं कुछ टॉपिक्स को प्रैक्टिकली कर कर भी दिखाई हूँ ताकि आप लोगों को बेहतर समझ में आ सके। और ये वीडियो आप लोगों के इस चैप्टर का मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, इस चैप्टर का लास्ट वीडियो है। उसके बाद आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, तो ज़रा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। प्रकाश का प्रकीर्णन किसे कहते हैं? प्रकाश को तो आप लोग जानते हैं, लाइट। प्रकीर्णन का मतलब होता है छितरा जाना, फैल जाना, यानी कि प्रकाश का अलग-अलग दिशाओं में फैल जाने को, प्रकाश का अलग-अलग दिशाओं में छितरा जाने को, बिखर जाने को बोलते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन। जब सूर्य से प्रकाश आता है ना, तो हमारे पृथ्वी के वायुमंडल में बहुत छोटे-छोटे धूल कण होते हैं, धूल, धुआं इत्यादि के छोटे-छोटे कण होते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं बना दी हूँ। उनसे क्या होता है, लाइट जो सूर्य से प्रकाश आता है उनसे टकरा कर अलग-अलग दिशाओं में बिखर जाता है, छितरा जाता है, फैल जाता है, जैसे कि मैं यहाँ पर दिखा दी हूँ। और इसी घटना को बोलते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन यानी कि Scattering of light. ठीक है, अब यहाँ पर बात आती है कि Scattering of light, प्रकाश का प्रकीर्णन होता क्यों है, आखिर होने का कारण क्या है? तो होने का कारण है इस कण का रफ सरफेस। इस कण के सतह को जूम कर कर देखा जाएगा ना, तो उसका इस तरह सतह है, रफ टाइप का सरफेस है। ठीक है, ऊबड़ खाबड़ खुरदरी सतह है, ऐसे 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 ऐसे। ठीक है, इसी वजह से प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। आप लोग तो जानते हैं जो प्लेन सरफेस होता है, समतल सतह होता है, उस पर क्या होता है, जितना एंगल में किरणें आती है, जितना आपतन कोण होता है उतना ही परावर्तन कोण होता है। ठीक है, जितना आपतन कोण होता है उतना ही परावर्तन, जितना आपतन कोण होता है उतना ही परावर्तन कोण, मतलब जितना एंगल पर किरणें आती हैं उतना ही एंगल पर लौट जाती हैं। और इसको बोलते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। क्या बोलते हैं? Reflection of light. ये तो आप लोग जानते होंगे। और ये चमकीला और चिकना सतह पर होता है। ठीक है, लेकिन जब ये खुरदुरा सतह होता है ना, तो इसमें रिफ्लेक्शन तो होता है, किरणें टकरा कर वापस तो चली जाती हैं, लेकिन अलग-अलग ऐसे दिशाओं में, कोई इस तरह आएगा, कोई ऐसे चला जाएगा, कोई इस तरह आएगी, कोई ऐसे चली जाएगी, कोई किरण ऐसे आएगा, कोई ऐसे चला जाएगा। ठीक है, तो इसमें रिफ्लेक्शन हो रहा है, इसमें भी रिफ्लेक्शन हो रहा है, लेकिन रिफ्लेक्शन अलग-अलग दिशाओं में हो रहा है, किरणें बिखर जा रही हैं, छितरा जा रही हैं अलग-अलग दिशाओं में, और इसीलिए इस घटना को बोलते हैं Scattering of light, यानी कि इसमें रिफ्लेक्शन के साथ-साथ Scattering of light भी हो रहा है। और ये जी, ये जो किरणें हैं ना, जो आपस में घुली मिली हुई दिख रही हैं, इन किरणों को बोला जाता है डिफ्यूज़न ऑफ लाइट। ठीक है, तो डिफ्यूज़न ऑफ लाइट क्यों होता है? Scattering of light के कारण किरणें बिखर जाती हैं, इसी वजह से। और Scattering of light क्यों होता है? रफ सरफेस के कारण, खुरदरी सतह के कारण। खुरदरी सतह रहेगा तभी तो किरणें अलग-अलग दिशाओं में फैलेंगी ना, तो उसी को बोलेंगे Scattering of light. ठीक है, ये तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट है, ये चिकना और चमकीला सतह पर रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होता है। इसी वजह से जो चिकना और चमकीला सतह होता है, जैसे कि मिरर यानी कि दर्पण, उस पर हम लोग इमेज देख पाते हैं। क्यों इमेज देख पाते हैं, हम अपना प्रतिबिंब देख पाते हैं? क्योंकि उस पर रिफ्लेक्शन होता है। पर्टिकुलर वे में किरणें आती हैं और पर्टिकुलर वे में चली जाती हैं, मतलब जितना एंगल में आएंगी उतना ही एंगल में लौट जाएंगी, और इसी वजह से क्या होता है, हम अपना इमेज देख पाते हैं। लेकिन जो रफ सरफेस होता है, आप लोग कभी सोचे हैं कि मिरर में दिख जाता है हम लोगों का इमेज, दीवार पर क्यों नहीं दिखता, अखबार में क्यों नहीं दिखता, या फिर आप लोगों के दरवाज़ा पर क्यों नहीं दिखता? ठीक है, क्यों नहीं दिखता है? आपको देखकर लगता है कि हाँ वो दीवार है वो चिकना है, लेकिन वो वाकई में चिकना नहीं है, रियली में चिकना नहीं है। अगर उसको जूम कर कर देखा जाए माइक्रोस्कोप से तो वो बिल्कुल इस कण के इस कण के सरफेस की तरह बिल्कुल इसी तरह खुरदुरा है, और इसी वजह से उस दीवार पर भी रिफ्लेक्शन के साथ साथ स्केटरिंग होता है, यानी किरणें अलग अलग दिशाओं में फैल जाती हैं, और यही वजह से हम ना दीवार पर अपना इमेज देख पाते हैं और ना ही अखबार पर और ना ही किसी खुरदरी सतह पर, ठीक है। लेकिन चिकना और चमकीला सतह जो बिल्कुल आ, क्या है, सपाट है, उस पर रिफ्लेक्शन होता है और इसीलिए हम चिकने और चमकीले सतह पर इमेज देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर रिफ्लेक्शन होता है, और जहाँ पर रिफ्लेक्शन और स्केटरिंग दोनों होगा वहाँ पर क्या होगा, ये किरणें का डिफ्यूज़न होगा, ठीक है। यहाँ तक हो गई क्लियर बात। सौ बात की एक बात कि प्रकाश का प्रकीर्णन उसको कहते हैं जिसमें प्रकाश अलग अलग दिशाओं में बिखर जाए, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, प्रकाश का प्रकीर्णन। आगे समझिए कि टिंडल प्रभाव किसे कहते हैं, इसी को हम लोग प्रैक्टिकली कर कर देखेंगे। टिंडल प्रभाव अजीब नाम है ना इस टॉपिक का। देखिए इसका नाम टिंडल प्रभाव क्यों पड़ा। टिंडल नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने इसी प्रकाश के प्रकीर्णन स्केटरिंग ऑफ लाइट पर कुछ रिसर्च किया और उनसे जो इफेक्ट मिला, उसे जो उन्हें प्रभाव दिखा, उसी प्रभाव को बोलते हैं टिंडल प्रभाव। यानी उन्होंने अपने नाम पर ही इस टॉपिक को रख दिया टिंडल प्रभाव। अब ये क्या होता है, देखिए उन्होंने एक दिशा दे दी, प्रकाश के प्रकीर्णन की एक दिशा दे दी। उन्होंने बताया कि जब प्रकाश स्केटरिंग ऑफ लाइट होता है ना, तो वो एक दिशा में होता है, मतलब किरणें जो प्रकाश को फैला देती हैं तो उससे एक दिशा बन जाती है और इसी प्रभाव को बोलते हैं टिंडल प्रभाव। आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा ये मुझे मालूम है, ठीक है, लेकिन समझाने की कोशिश कर रही हूँ एग्जाम्पल देकर। देखिए मान लीजिए कांच के ग्लास में, कांच के ग्लास में, ठीक है, पानी भर दिया जाए ऐसे, ठीक है, सिंपल पानी, शुद्ध वाटर, ठीक है, तो पानी से भरा हुआ कांच का गिलास से अगर यहाँ से ऐसे लाइट जलाया जाए, जैसे कि मैं यहाँ पर ऐसे लाइट जलाया जाए सिंपली, तो यहाँ से लाइट जलेगा तो यहाँ पर तो लाइट का अपवर्तन होगा, रिफ्रैक्शन होगा कि लाइट आर पार हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर इस लाइट का दिशा नहीं मालूम चलेगा, रास्ता नहीं मालूम चलेगा। लेकिन इसी कांच के गिलास में अगर एक कोलाइडी विलयन डाला जाए, कोलाइडी विलयन, कोलाइडी विलयन मतलब समझते हैं वह लिक्विड या फिर वह विलयन जिसमें उनके कण ना हमेशा गतिशील करते रहते हैं, हमेशा चलते रहते हैं, बैठ नहीं जाते हैं नीचे। जैसे कि पानी में मिट्टी डाला जाता है तो मिट्टी जो होता है वो नीचे तल में जाकर बैठ जाता है ना, तो ऐसा उस विलयन में नहीं होता है। कोलाइडी विलयन में उसके कण हमेशा चलते रहते हैं। एग्जाम्पल दूँ, आप पानी में डिटॉल को डालिएगा, डिटॉल के जो कण होते हैं ना वो पानी में अच्छी तरीके से घुल जाते हैं और हमेशा वो गतिशील रहते हैं, उसी को बोला जाता है कोलाइडी विलयन। वो नीचे बैठ नहीं जाते, हमेशा चलते रहते हैं, ठीक है। और ऐसे बहुत सारे कोलाइडी विलयन हैं, जरूरी नहीं है कि पानी और डिटॉल ही कोलाइडी विलयन होंगे, ठीक है। तो जब हम कांच के गिलास में कोलाइडी विलयन को डालते हैं और तब हम इस तरह लाइट को जलाते हैं तो इसका जब अपवर्तन होता है ना, आर पार किरणें होती है ना, तो अपवर्तन के साथ साथ हमें एक दिशा भी मिल जाती है, मतलब इसमें हमें दिशा भी दिखती है कि प्रकाश इधर से इधर गया है, ठीक है। अभी आप लोगों को थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन अब अगर आप लोग प्रैक्टिकली मैं जो दिखा रही हूँ उसको आप लोग देख लेंगे तो I think आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो ठीक है, इसी चीज़ को हम लोग प्रैक्टिकल कर कर देखते हैं। चलिए ध्यान से देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर सिंपली कांच के गिलास में वाटर को फिल कर दी हूँ और ये वही वाटर है जिसको हम लोग हैंड पंप से नॉर्मली निकाल कर पीते हैं, ठीक है। और इसी साधारण जल से, ये जो साधारण जल आप लोगों को दिख रहा है, इसी से प्रकाश का अपवर्तन होगा और ये जो हमारे हाथ में लेज़र लाइट दिख रहा है, इसी से प्रकाश का अपवर्तन हम लोग कराएंगे। अब चलिए हम लोग लाइट बंद कर कर देखते हैं कि कैसे प्रकाश का अपवर्तन होगा, ठीक है। लाइट बंद करती हूँ मैं। अब देखिए जैसे ही मैं इस लेज़र लाइट को जला रही हूँ, आप लोगों को दिख रहा होगा प्रकाश का सिर्फ अपवर्तन हो जा रहा है, यानी कि प्रकाश आर पार हो जा रहा है। इसमें आपको कहीं भी रास्ता, कोई भी माध्यम नहीं दिख रहा होगा, सिर्फ प्रकाश का अपवर्तन दिख रहा होगा। अब मैं लाइट को जलाती हूँ, यहाँ पर आपको कोई भी रास्ता, कोई भी माध्यम यहाँ पर नहीं दिखा, ठीक है। अब जब मैं इसको कोलाइडी विलयन बनाऊंगी तो देखते हैं कि कैसे प्रकाश का अपवर्तन होता है। अब कोलाइडी विलयन कैसे बनाएंगे, तो हमारे घर में सिंपली ये डिटॉल का हैंड वॉश है, आप लोग देख पा रहे हैं, इसी को इसमें हम लोग डाल देंगे, ठीक है। ये साधारण जल में थोड़ा सा डाल देंगे, ठीक है। वे, वैसे ये तो अपने से मिल जाएगा, लेकिन मैं इसको मिला दे रही हूँ, ठीक है, ताकि अच्छे से इसमें कण मिल जाए। अब देखिए ये हो गया आप लोगों का कोलाइडी विलयन। पहले साधारण जल में और इसमें फ़र्क है, ये थोड़ा हल्का वाइट कलर का दिख रहा होगा, ठीक है। अब इससे देखते हैं कि कैसे प्रकाश का अपवर्तन होता है। अब मैं लाइट को बंद करती हूँ और फिर से लेज़र लाइट को जलाती हूँ। देखिए जैसे ही मैं इस लेज़र लाइट को जला रही हूँ, आप लोगों को प्रकाश का अपवर्तन तो दिख रहा होगा, लेकिन उसके साथ साथ आप लोगों को रास्ता, एक माध्यम भी दिख रहा होगा, ठीक है। ये घटना क्यों हुआ, अब चलिए हम लोग समझते हैं बोर्ड पर। देख लिए बहुत अच्छे तरीके से। अब सुनिए इसके पीछे का कारण क्या है, क्यों हुआ और कैसे हुआ। जब मैं कांच के ग्लास में सिंपली पानी ली थी, सादा वाटर, तो उससे जब मैं प्रकाश को गुजारी तो अपवर्तन तो हो रहा था, प्रकाश का अपवर्तन हो रहा था, यानी किरणें आर पार हो रही थी, लेकिन हमें दिशा नहीं दिख रही थी, रास्ता नहीं दिख रहा था। वो इसलिए नहीं दिख रहा था क्योंकि इस जो पानी है कांच के ग्लास में, इसमें कोई कण नहीं है जो कि प्रकाश के किरणों को फैला दे, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर हमें कोई रास्ता नहीं दिख रहा था। लेकिन जैसे ही मैं कांच के गिलास में कोलाइडी विलयन को डाली, ठीक है, कोलाइडी विलयन को डालते ही जैसे ही मैंने प्रकाश को जलाया, लाइट जलाया, क्या हुआ, अपवर्तन हुआ। उसके साथ साथ हमें एक रास्ता दिख गया, दिशा दिख गई। वो इसलिए दिखी क्योंकि इस कोलाइडी विलयन में छोटे छोटे कण हमेशा गतिशील रह रहे थे और वही कण क्या किए, इस प्रकाश की किरणों को फैला दिए, यानी कि वहाँ पर क्या हुआ, प्रकाश का प्रकीर्णन हुआ और प्रकाश के प्रकीर्णन होने से हमें एक दिशा यानी कि रास्ता दिख गया और इसी घटना को बोलते हैं टिंडल प्रभाव। और ऐसे बहुत सारे घटना आप लोग डेली लाइफ में देखे होंगे। आप लोग देखें जब बंद कमरा हो, पूरा अंधेरा हो और उसमें से अगर एक छोटा सा होल कर दिया जाए और उससे प्रकाश को गुजारा जाए तो उससे हमें एक रास्ता दिख जाता है कि हाँ यहाँ से प्रकाश वहाँ तक गया है, ठीक है। तो ये भी प्रभाव क्या कहलाता है, टिंडल प्रभाव कहलाता है, ठीक है। जब घना जंगल होता है, कोहरा टाइप का रहता है और जब सूर्य निकलता है ना, सूर्य निकलने से और उसका जो प्रकाश आता है तो घने जंगल में मालूम चल जाता है कि कहाँ कहाँ से प्रकाश आ रहा है। पत्तियों से जब प्रकाश आता है तो मालूम चल जाता है, उसका रास्ता दिख जाता है, प्रकाश का रास्ता दिख जाता है। या फिर घर में वेंटिलेटर छोड़ा जाता है छोटा सा ऊपर, उससे जब कोहरा का समय होता है तो जब उससे प्रकाश आता है ना तो उसका भी रास्ता दिख जाता है। ये सब प्रभाव जो है ना, ये टिंडल प्रभाव कहलाता है, ठीक है, क्लियर बात। अब ध्यान दीजिए, प्रकाश के प्रकीर्णन को थोड़ा और समझ लेते हैं। देखिए, जिस रंग का तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगा उस रंग का प्रकाश का प्रकीर्णन बहुत ही कम होगा। तरंग दैर्ध्य क्या है, वेवलेंथ, ये इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। श्वेत प्रकाश, तरंग दैर्ध्य, ये सारी चीज़ें इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो जरा ध्यान दीजिए, श्वेत प्रकाश में कितने रंग होते हैं, सात रंग, विब ग्योर, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य होता है रेड कलर का, सबसे ज़्यादा, और सबसे कम वेवलेंथ होता है, तरंग दैर्ध्य होता है, वो होता है वायलेट कलर का यानी कि बैंगनी कलर का। तो देखिए, रेड कलर का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा है यानी कि इसका प्रकीर्णन यानी कि स्केटरिंग बहुत ही कम होगा, यानी कि रेड कलर का जो लाइट है वो ज़्यादा फैलेगा नहीं, उसका छितराव और बिखराव ज़्यादा नहीं होगा। और इसी वजह से जो रेड कलर का प्रकाश होता है, लाल कलर का प्रकाश, वो बहुत ही दूर तक जाता है, क्योंकि उसका तो ज़्यादा छितराव नहीं होगा, क्योंकि उसका वेवलेंथ ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा उसका प्रकीर्णन होगा ही नहीं, वेवलेंथ ज़्यादा है, इसीलिए दूर तक जाता है रेड कलर का प्रकाश। लेज़र लाइट रेड कलर का जला कर देखिए ना, बहुत दूर तक जाता है, ठीक है। और वायलेट कलर का जरा सुनिए, वायलेट कलर का वेवलेंथ क्या है, कम है, बहुत ही तरंग दैर्ध्य क्या है, कम है, और इसी वजह से इसका प्रकीर्णन यानी कि स्केटरिंग बहुत ही ज़्यादा होता है और ये बैंगनी कलर का प्रकाश ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाता, ठीक है। ये कारण यहाँ तक तो क्लियर है बात। अब आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, बताइए कि आकाश का रंग हमें नीला क्यों दिखता है, आसमान हमें नीला क्यों दिखता है। तो आप लोग थोड़ा थोड़ा आइडिया लगा ही पा रहे होंगे कि क्यों दिखता है, ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, मान लीजिए हम लोगों का ये पृथ्वी है, ठीक है। और पृथ्वी में ये, पृथ्वी के वायुमंडल में ये छोटे छोटे कण हैं, ठीक है, छोटे छोटे कण, बहुत छोटे छोटे कण होते हैं, धूल धुआं इत्यादि के, ठीक है, पृथ्वी के वायुमंडल में। जब सूर्य सूर्य से चलकर प्रकाश आता है ना, तो क्योंकि प्रकाश में प्रकाश, श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना है, सूर्य का प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना है, विबग्योर, इसमें सातों कलर होंगे। जब चल कर आता है ना प्रकाश, तो ये जो कण होते हैं इनमें ऐसी क्षमता होता है, ऐसा पावर होता है कि ये सिर्फ नीला कलर के प्रकाश को क्या कर देते हैं, प्रकीर्णित कर देते हैं, यानी कि फैला देते हैं, और बाकी सभी कलर हमारी आंखों तक आ जाती है, हमारी आंखों तक पहुंच जाती है और हम बाकी सभी कलर को देख पाते हैं। लेकिन नीला कलर का प्रकाश क्या होता है, हमारी आंखों तक नहीं पहुंच पाता, वो आकाश में ही फैल जाता है, प्रकीर्णित हो जाता है, बिखर जाता है, और इसी वजह से हमें आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, ठीक है। यहाँ तक हो गई क्लियर बात। ये भी प्रकीर्णन के कारण ही होता है। अब एक और क्वेश्चन पूछता है कि बताइए सूर्योदय और सूर्यास्त। सूर्योदय मतलब होता है, समझते हैं ना सूर्योदय, जब सूर्य सुबह सुबह निकलता है तो उस वक्त का टाइम कहलाता है सूर्योदय, और सूर्यास्त कहलाता है जब सूर्य डूबता है शाम को, ठीक है, तो उसको बोलते हैं सूर्यास्त। तो सूर्योदय और सूर्यास्त के समय हमें सूरज लाल क्यों दिखाई देता है या फिर आसमान हल्का हल्का लाल क्यों दिखाई देता है, ये भी क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए जरा उसको भी समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ पर समझा देती हूँ, ठीक है। ये हम लोग का पृथ्वी है, ठीक है, मान लीजिए ये पश्चिम हो गया, ये पूरब हो गया, ठीक है। ये हो गया हम लोगों का सूरज, यहाँ से मान लीजिए निकल रहा है, और दूर इसको बनाना बनाने दीजिए, ये हो गया हम लोगों का सूरज, ठीक है। एक यहाँ पर सूरज मतलब पश्चिम से चलकर कभी यहाँ पर भी आया होगा, फिर इधर डूबा भी होगा, ठीक है। तो ज़रा ध्यान दीजिए, यहाँ से जो सूरज से किरणें आ रही हैं, यहाँ पर कोई इंसान खड़ा करा दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, कोई इंसान खड़ा है, यहाँ से जो इसके आँख तक किरणें चल कर आ रही हैं, देखिए इसको क्षैतिज आना पड़ रहा है, यानी कि तिरछा आना पड़ रहा है। और सूरज सूरज उगते समय, सूर्योदय के समय सूर्य के प्रकाश को घने कोहरे से होकर, बहुत सारे धूल कण से होकर गुजरना पड़ता है। और इसीलिए ये सातों कलर में से ये जितने छह कलर हैं ना, इनका तरंग दैर्ध्य कम होने की वजह से ये प्रकीर्णित हो जाते हैं, फैल जाते हैं। लेकिन रेड कलर का जो प्रकाश होता है ना, वो हम तक पहुँच कर आ जाता है, हमारी आंखों तक पहुँच जाता है, क्योंकि उसका तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होता है। और इसीलिए हमें सूरज लाल कलर का दिखाई देता है और आसमान भी हल्का हल्का लाल दिखाई देता है, इसी वजह से। क्योंकि यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए, छोटे छोटे धूल धुएं के कण है और तिरछा आना पड़ रहा है प्रकाश को, और इसीलिए बाकी के सभी कण क्या हो जाते हैं, फैल जाते हैं, बिखर जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। लेकिन रेड कलर का जो प्रकाश रहता है ना, वो जिंदा रहता है, वो हमारी आंख तक चलकर आ जाता है, और इसीलिए हमें रेड कलर का सूर्य दिखाई देता है। और दोपहर के समय क्यों नहीं रेड कलर का दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ से एकदम सीधा आना है इसको, तिरछा आना ही नहीं है, और ये चीर कर आ जाता है, ठीक है। तो इसीलिए दोपहर के समय हमें रेड सूर्य जो है रेड कलर का नहीं दिखाई देता है, हमें रियली सफ़ेद दिखाई देता है। देखिए इसी तरह घटना होती है सूर्यास्त के समय, सूर्य जब डूबता है तो यही तिरछा आना पड़ता है ऐसे, और तिरछा जब आना पड़ता है तो ज़्यादा दूरी तय करनी पड़ेगी और घने घने कोहरे से होकर गुजरना पड़ता है, छोटे छोटे कण से टकराना पड़ता है, और इसीलिए ये छः कलर क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं, प्रकीर्णित हो जाते हैं, लेकिन रेड कलर हमारी आंखों तक पहुँच जाता है और इसी वजह से हमें सूर्यास्त के समय भी जो सूर्य होता है वो लाल दिखता है और हल्का आसमान भी क्या होता है, लाल दिखाई देता है। ये हो गई क्लियर बात। लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए समझ लेते हैं इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक जिसका नाम है वायुमंडलीय अपवर्तन। वायुमंडलीयअपवर्तन किसे कहते हैं? जब हमारे वायुमंडल की हवाओं और धूल कणों से अपवर्तन होना होता है यानी कि रिफ्रैक्शन होता है, उसी घटना को बोलते हैं हम लोग वायुमंडलीयअपवर्तन, ठीक है। इससे दो घटना देखी जाती है, एक तो तारों का टिमटिमाना और दूसरा अग्रिम सूर्योदय एवं सूर्यास्त। इसको समझ लेते हैं। तारे वायुमंडलीयअपवर्तन के कारण ही टिमटिमाते हैं। देखिए जब हम लोगों का ये पृथ्वी होता है ना, ये पृथ्वी मान लीजिए है, ठीक है, जब तारे से प्रकाश होकर आता है तो क्योंकि हमारे वायुमंडल में हवाएं चलती रहती हैं, ऐसे चलती रहती हैं हवाएं, ठीक है, कभी इधर से इधर, कभी इधर से इधर, तो ये किरणें जब आती है ना तारों से तो इस तरह आती हैं, तो कभी हवाएं इधर से तेज़ चलती हैं तो कभी इधर हो जाती हैं, फिर कभी इधर हो जाती हैं, फिर कभी इधर हो जाती हैं, और यहाँ पर कोई इंसान खड़ा होकर देखता है तो उससे इस तरह आँख पर आती है। तो मतलब इसको लगता है क्या कि जो तारा है वो यहाँ से होकर आ रहा है, ठीक है, इस इंसान को लगता है, और कभी यहाँ पर दिखता है, कभी यहाँ पर, कभी यहाँ पर, कभी यहाँ पर, और इसी वजह से तारा हमें टिमटिमाता हुआ दिखता है, क्योंकि हमारे वायुमंडल की हवाओं से तारों का प्रकाश का अपवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन हो जाता है। यहाँ तक ठीक है, किसके वजह से हुआ है? वायुमंडल के कारण, वायुमंडल की हवाओं के कारण, इसीलिए इसको क्या बोल देंगे, वायुमंडलीयअपवर्तन, ठीक है। दूसरा देखिए घटना क्या होता है, अग्रिम सूर्योदय और सूर्यास्त। सूर्योदय यानी कि सूर्य निकलता है ना तो उसके पहले ही हमें सूर्य दिखाई दे देता है। कितना मिनट पहले? दो मिनट पहले, सूर्योदय के दो मिनट पहले हम सूर्य को देख पाते हैं। और जब सूर्यास्त हो जाता है यानी कि सूर्य डूब जाता है तो दो मिनट बाद तक हम सूर्य को देख पाते हैं। ऐसा क्यों होता है? और टोटल हम सूर्य को कितना मिनट एक्स्ट्रा देख पाते हैं? चार मिनट। दो मिनट सूर्योदय का, दो मिनट सूर्यास्त का, ज़्यादा चार मिनट ज़्यादा हम सूर्य को देख पाते हैं। अभी ऐसा क्यों होता है, ये भी क्वेश्चन पूछता है, तो ज़रा इसको समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए हम लोगों का पृथ्वी है, ठीक है, ये हो गया इसका तल पृथ्वी का, मतलब बना दे रही हूँ, और इससे हम लोग समझेंगे। यहाँ पर कोई इंसान खड़ा है, बंदा खड़ा है, सूर्य सूर्योदय होने का इंतज़ार कर रहा है। अब देखिए धीरे धीरे इस तरह क्या होगा, अब सूर्योदय होगा, ऐसे सूरज धीरे धीरे जा रहा है ऐसे, ऐसे यहाँ पर जैसे ही सूरज सूरज आया, अभी सूर्योदय नहीं हुआ है, ध्यान दीजिए, इस तल से, इस ये वाला जो तल है इसके ऊपर जाएगा तब सूर्योदय होगा। तो ये सूरज जो है इससे जब किरणें ऐसे गई ना निकल कर, तो ये वायुमंडल की हवाओं से ये ऐसे हल्का सा गई और इस बंदा को लगा कि जो सूरज है यहाँ पर है, ठीक है। तो रियल में तो सूरज अभी निकला ही नहीं है, लेकिन इसको सूरज सूर्योदय होने से पहले ही सूरज दिख जाता है, सूर्य दिख देता है। और कितना मिनट पहले? दो मिनट पहले। और ये क्यों होता है? वायुमंडलीयअपवर्तन के कारण। यहाँ से किरणें निकलती है और ऐसे आती है और इस बंदे को लगता है कि किरणें यहाँ से आ रही हैं, इसीलिए इससे ये आभासी सूरज दिखता है, लेकिन रियल वाला सूरज यहाँ पर है, ये वर्चुअल सूरज है, ठीक है। और इसी तरह घटना होता है यहाँ पर भी, जब सूरज डूब गया रहता है पूरा तरीके से, ऐसे डूब गया है, लेकिन जब इससे किरणें ऐसे निकलती है ना तो बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर घटना होता है, ऐसे जाता है, मतलब इस तरह होकर इसके आँख तक जाता है। तो इस इंसान को लगता है कि किरणें यहाँ से आ रही हैं और इस बंदे को लग जाता है कि अभी सूरज डूबा नहीं है, लेकिन सूरज डूब गया रहता है। तो दो, दो मिनट का अंतराल यहाँ पर रहता है, दो मिनट का अंतराल यहाँ पर रहता है। और वो क्यों होता है? वायुमंडलीयअपवर्तन के कारण, ठीक है। तो ये दो घटना पूछता है वायुमंडलीयअपवर्तन के कारण। तो अब आप लोग को समझ में आ गया होगा, आप लोग अच्छे से एग्जाम में लिख कर आइएगा, ठीक है। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट होता है। और इस टॉपिक और इस चैप्टर से रिलेटेड अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।